दुनिया में सबसे बड़ा नाम मिस्टर Andrew Ryder, ये प्रिंसिपल कंसल्टेंट है और अपनी एक ट्रेनिंग एक इंस्टीट्यूट भी रन कर रहे हैं, ट्रेनिंग फॉर सक्सेस। और ना जाने कितने कॉरपोरेट्स में ट्रेनिंग इन्होंने कंडक्ट की है, कितने ही लोगों को इन्होंने ट्रेनिंग मॉड्यूल दिया है। आज बहुत सारी हम इन पर चर्चा करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे सॉफ्ट स्किल्स को लेकर, बात करेंगे ट्रेन द ट्रेनर को लेकर, कॉर्पोरेट ट्रेनिंग को लेकर, और जितनी भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं, मॉड्यूल्स हैं, उन सबको लेकर आज हम बात करने वाले हैं। सर, आपका स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
Thank you ji, thank you so much.
Sir, पहला सवाल यही है कि ट्रेनिंग होती क्या है? What is training according to you?
Training is very very necessary. और अक्सर लोग ट्रेनिंग और टीचिंग के बीच में डिफरेंस समझ में नहीं आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक फासला है। और आज के ज़माने में खासकर जो लोग स्कूल छोड़ के अब कॉर्पोरेट में जा रहे हैं, स्कूल छोड़ के अब कॉलेज का एडमिशंस, ग्रुप डिस्कशंस, एंट्री चाहते हैं, और बहुत साल बाद वो देखेंगे जब वो कॉर्पोरेट में भी ऊंचाई तक जाना चाहते हैं, वो सब पे टेक्निकल स्किल्स, जो भी चीज़ उन्होंने सीखा है, वेरी वेरी गुड, लेकिन ट्रेनिंग एक ऐसे चीज़ है जो हमेशा हमेशा हर साल, हर छह महीने में, मुझे तो लगता है हर महीने होनी चाहिए और लोग को आगे बढ़ाता है। World calls it soft skills, लेकिन ये सॉफ्ट स्किल जो है असली में करण का कवच है। That's the real hard skill that you need to survive. और आपके पास वो सॉफ्ट स्किल्स नहीं है, वो ट्रेनिंग नहीं है, तो बुरा ना मानिए, जितने भी आपके पास वो टेक्निकल्स हैं वो आपको बस एक ऊंचाई तक ले पाएगा और उसके आगे आप नहीं जा पाएंगे।
तो सर, आपने कहा कि टेक्निकल स्किल्स के साथ साथ सॉफ्ट स्किल्स का होना बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओह यस, बहुत ही।
तो क्या हम ये रीज़न मान सकते हैं आज के डेट में जो जॉब, आज के डेट में बच्चे जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एमबीए किया है, जिन्होंने बीटेक किया है, बड़ी अच्छी रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज़ है, और कहीं ना कहीं ये कहते हैं, मैंने उन्हें देखा है कि जॉब्स नहीं है, तो जॉब का ना होना क्या इसके पीछे उनके पास एक प्रॉपर ट्रेनिंग, जिसे सॉफ्ट स्किल्स बोलते हैं, या फिर ट्रेन द ट्रेनिंग, क्या वो ट्रेनिंग है जो कहीं ना कहीं वो मिस कर रहे हैं, वो क्या उन्हें ऐसा करना चाहिए?
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल। Um, I think, uh, ये जो आपने पूछा इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए, uh, प्लीज समझिए, बहुत जरूरी है कि आप चूज करें आप क्या कोर्स ले रहे हैं, आप कौन सा यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, इस कोर्स से क्या होने वाला है, वो एक मंजिल तक आपको ले पाएगा।
हम्म, हम्म,
लेकिन उस मंजिल में बहुत लोग हैं, एक कंपनी में और भी बहुत लोग काम कर रहे हैं, उसको कहते हैं टीम वर्क।
हम्म, टीम वर्क।
और आगे एक कंपनी को ले जाना है तो उस कल्चर में रहना है।
हम्म,
आई मीन, मैं अभी आपसे बोलूं कि, अ,
हम्म,
एक टेक्निकल चीज इंपॉर्टेंट है तो बिल्कुल, लेकिन उस टेक्निकल के, के साथ दुनिया में कैसे रहना है, और उसको कहते हैं सिविलाइजेशन। क्योंकि अब जब हम साथ में रहते हैं तब हम एक दूसरे को जान पहचानेंगे और हम काम कर पाएंगे। देखिए, सब लोग चाहते हैं कि आज का दिन अच्छा हो, कोई मुसीबत ना हो, लेकिन असली भाषा तो ये है, मुसीबत ही हमें कुछ सिखाती है, और वो मुसीबत हमारा एक ट्रेनिंग है।
एग्जैक्टली।
और हर चीज जो किताब पे लिखा है वो जिंदगी नहीं होता, क्योंकि जिंदगी में बहुत चीज होती है। संदीप जी, आज आप एक गलगोटियाज और एक टेक्सन्स भी बुक शॉप चले जाए तो हजार नहीं पांच हजार किताब मिलेंगे सिर्फ on human skills and leadership. क्यों? क्योंकि जो भी आप देख रहे हैं हो रहे हैं यहाँ पे, ये सब क्या है? हम ह्यूमंस एक दूसरे के साथ, इंसानों इंसानों को जानना जान रहे हैं, पहचान रहे हैं। आजकल एक नया वर्ड भी आ गया, एक डर भी बैठ गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। लोग सोच रहे हैं मेरा काम चले जाएगा उससे। तो देखिए, यूनिवर्सिटीज, कोर्स सब बढ़िया है, कीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। 90% लाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन उसके बाद वो बस आपके लिए एक दरवाजा खोल देता है। उसके बाद आप कैसे इंटरव्यू में बात करेंगे, कैसे पॉइंट बाय पॉइंट किसी को महसूस कर पाएंगे कि आपका स्ट्रेंथ्स क्या है, कैसे वो तजुर्बा से आप अपना वीकनेस, कमजोरियों को छुपाएंगे, कैसे आप उनको बता पाएंगे कि मैं हूं, मुझे चुनो। ये एक तजुर्बा, एक स्किल है, एक हुनर है जो रिपीटेड ट्रेनिंग से ही होता है।
बहुत बढ़िया सर, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी कि रिपीटेड ट्रेनिंग से होता है, सब कुछ प्रैक्टिस से होता है।
बिल्कुल जी।
सर मैं ये जानना चाहता हूँ, जब ट्रेनिंग इंडस्ट्री में आप आए, so what were the challenges that you faced while giving training, और, uh, क्या वो चीज़ें थी जो आपको बहुत फेस करनी पड़ी या आपको लगा कि ट्रेनिंग मॉड्यूल, uh, कुछ इस तरह से हो सकता है, उस तरह से, मतलब क्या था आपका ट्रेनिंग का फर्स्ट एक्सपीरियंस और अब तक का एक्सपीरियंस?
सी, जैसे आई मीन जब मैंने शुरू किया था तो and I am not that old, okay, मैं देख रहा हूँ आप मेरे को कैसे देख रहे हैं आप, आपने वो जब मैंने शुरू किया मेरे को ऐसे लगा जैसे मैं बोलूँ मैं अट्ठासी साल का हूँ, लेकिन नहीं।
<laughs>
uh, जब मैंने शुरू किया था, uh, इतने ट्रेनर्स, इतने ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स, ऐसी चीज थे नहीं जो आज आई थिंक इस जनरेशन के लिए बहुत ही ज्यादा लकी है। देखिए, हमारे टाइम पे तो जब हमने शुरू भी किया था, आप भी यही मान, मानने के लिए तैयार हैं कि हमारे पास मोबाइल फोन भी नहीं था।
नहीं था।
दो तीन साल बाद, चार पांच साल बाद, मेरे को तो पांच साल लगे, उसके बाद एक पहला मोबाइल फोन आया, correct? And the issue is, उस टाइम पे ट्रेनिंग क्या था, प्रोजेक्टर से होते थे, हम हमेशा पीपीटी से पढ़ के बताते थे, उसको कहते थे, वो ट्रेनिंग था पढ़ाना। आजकल पढ़ाना बहुत अलग हो गया है, और आज एक दूसरा सिस्टम बैठ गया और वो है मिलजुल के कुछ चीज सीखना। सो एक टेक्निक हो जाता है जो लोग को आज बहुत आगे ले जाता है और वो ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। उसको कहते हैं इसेंशियल ह्यूमन स्किल्स। इसेंशियल बहुत जरूरी, ह्यूमन इंसानों का स्किल्स, तजुर्बा और जुनून और हुनर।
सर, ये जो ह्यूमन स्किल्स आप बात कर रहे हैं वो कौन सी तीन चीजें हैं जो एक ह्यूमन को एक परफेक्ट ह्यूमन बनाती हैं और परफेक्ट ह्यूमन स्किल्स बनाती हैं?
समझिए जी, ऐसे तो they are many important, I won't say they are three, but if you they are more than three.
three.
लेकिन यदि आप मेरे से मेरा टॉप थ्री पूछेंगे then I will tell you number one.
हम्म।
जब मैं छोटा था मेरे को एक आ, कहावत बताया गया था मेरे मदर से, और वो ने वो कहती थी कि first impression matters.
हाँ।
So first impression क्या है? नंबर वन इज, आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, पहला पहचान वो है आप क्या पहनते हैं। आप सिर्फ क्या पहनते नहीं आज के जमाने में, परफ्यूम, स्मेल्स। सोचो अभी एक ट्रैफिक जाम था, किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ रहा कि ट्रैफिक का जाम कहाँ था और मैं कैसे पहुँचा, लेकिन वो पूरा ट्रैफिक से मैला पानी, बरसात हो रही है यहाँ पे और बदबू। So first thing out of three जो आपने बोला है, पहला है हमारा इंप्रेशन, वो है मैं क्या पहन रहा हूं, मेरा परफ्यूम, मेरा स्मेल क्या है। बिकॉज हम ह्यूमंस जो हैं, अंग्रेजी में कहते हैं we are hard wired. Hard wired मतलब जड़ तक हमारे अंदर है ये चीज पहचानने के लिए, और वो है हम कैसे दिख रहे हैं, कैसे महसूस हो रहे हैं और कैसे हमारा पहला दो शब्द जो निकल रहे हैं, उससे पता चल जाता है is he a lady और इज ही अ जेंटलमैन। कहने के लिए मैं शायद कॉर्पोरेट में काम कर रहा हूं, लेकिन मुझे कॉर्पोरेट बन के दिखाना है। So number one is how we look. Number two is how we speak. Okay, Hindi is our national language. India also takes English as a global language, and then I might be from Karnataka and Kannada is my language. But all three का मतलब है तीनों में एक हाथ होना चाहिए, बात होनी चाहिए। So control of the language is very important, number one. Language के साथ बहुत इंपॉर्टेंट है हम जगह जगह पे कहां हम पॉज करें। एक शताब्दी ट्रेन हम नहीं बन सकते। मेरा नाम एंड्रू है, एक पॉज बहुत जरूरी है। मेरा नाम एंड्रू है, इसमें कोई मजा नहीं है। So this is there. The third thing is very important is which you must build up is your own confidence. तो एक हो गया आपका ग्रूमिंग, मैंने बोला तीन नहीं उससे भी ज्यादा, लेकिन आपने मुझे तीन पे बंद कर दिया, इसलिए मैं तीन पे। The third is your confidence, क्योंकि आपको वो पहनना बहुत जरूरी है।
Okay सर, आपने मुझे तीन चीज़ें बताई हैं और ये तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप भी इन्हें फॉलो कर सकते हैं। पहला कि आपका अपीयरेंस, ग्रूमिंग, और सेकंड पॉज लेना। पॉज लेना, एक पॉज की पावर जिसने जान ली ना, वो अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे तक जा सकता है, एक अच्छा कम्युनिकेटर बन सकता है।
Oh yes,
और तीसरी चीज़ सर ने बताई, कॉन्फिडेंस का होना बहुत इंपॉर्टेंट है। और कॉन्फिडेंस, सर, एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग की अगर हम बात करें तो किसी भी, जैसे एक इंटरव्यू एक स्टूडेंट देने जा रहा है या कोई व्यक्ति इंटरव्यू देने जा रहा है, उसमें कॉन्फिडेंस की कहीं ना कहीं कमी होती है। वो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग कैसे कर पाए और कैसे वो अपने इंटरव्यूज को फेस कर पाए, यहीं से बात करते हैं। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग क्या है और कैसे हम बना सकते हैं इसे ट्रेनिंग से।
I Sandeep ji, I think these are lovely questions, और सही बोले तो I am enjoying myself very very much.
Thank you sir.
अब कॉन्फिडेंस कहाँ पे और कॉन्फिडेंस क्यों नहीं? कॉन्फिडेंस नंबर वन इसलिए नहीं आता क्योंकि जिंदगी में एक चीज हमें बहुत डराता है और वो क्या है? पब्लिक स्पीकिंग। सबके सामने एक डर बैठ जाता है, लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या सोचेंगे। लेकिन अब पंद्रह साल बीस साल बाद किसी को याद नहीं है। इंप्रेशन क्रिएट करना बहुत जरूरी है। I know that you do a lot of uh, language training, personality develop training, and if I had to speak to your students, I tell you number one, अभी एक इंटरव्यू चल रहा है, सबसे अलग हो जाओ। सोचो दस लोग इंटरव्यू देने आ रहे हैं, सब एक दूसरे को डरा रहे हैं, यही होता है, करेक्ट?
हम्म, यही यही होता है।
आप याद रखेंगे आपका बोर्ड एग्जाम क्या होता था? बोर्ड एग्जाम से पहले आपने वो सवाल को, आपको वो सवाल मुझे याद नहीं, सारा वो डर बैठ रहा है और अचानक से संदीप आओ, लोग डर जाते हैं, हट जाओ। अब जो हो गया सीखना, या तो आपने सीख लिया है या चुपचाप खुद पढ़ लो। लेकिन अब एक ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए। I got a very simple rule, it's called the four box breathing technique. चार बार, सॉरी, चार सोचो और सांस अंदर लीजिए, चार रोको, चार, एक दो तीन चार, और इन एक्सहेल करो चार। ये आपको बहुत कूल और कॉन्फिडेंट महसूस करेगा right when you are standing outside, क्योंकि इस माहौल में सब कुछ एंड्रू तो अलग है, ये गुड लक गुड लक, वो आप सिर्फ और घबरा रहे हो। Number one. Number two very important is, हमेशा ये याद रखिए, और मैं चाहूंगा कि आप ये अपने स्टूडेंट्स को भी बताइए, किसी को भी नहीं मालूम आपको क्या याद था और आपको क्या याद नहीं है। You go there with confidence और आराम से बोलिए। शायद आपने आपका, आपका पहला सवाल एक एचआर इंटरव्यू में आएगा, tell me something about yourself, अपने बारे में कुछ बताइए। ये तो पैदाइशी इतना पुराना सवाल है, लेकिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है। ये हर जगह आएगा, हर जगह आएगा, इंटरव्यू में आएगा, आपके शादी के टाइम पे भी आएगा, ठीक है।
मोस्ट
<laughs> ये आएगा जब आप छोड़ रहे हैं, ये आएगा जब आप कहीं नया जगह जा रहे हैं, जब आप पहली बार किसी से मिल रहे हैं या एक ड्राइव पे जा रहे हैं और किसी से पहली बार आ, आ, मीट कर रहे हैं, आएगा ये सवाल। अब शायद आप दस चीज बोलना चाहते हैं, एटलीस्ट ये प्रैक्टिस कीजिए कि ये ये पांच चीज तो याद रखें, और ये पांच पांच चीज में एक या दो चीज एक पावर चीज होना चाहिए जो सबको याद रहे।
बहुत बढ़िया।
For example, my name is Andrew Ryder, and actually I'm a rider. I love, I love riding bikes very much. So I will use my name Rider along with bikes. My name is Rider and I am a bike rider. तो मैं उसको यूज करूंगा। अब किसी को इंटरेस्ट नहीं है कि, कि I was born in Delhi और I studied in Faridabad, वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन मैंने राइडर को इसके साथ। तीसरा चीज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट समझने के लिए कि जोक और ह्यूमर के बीच में क्या फासला है। जोक मजाक है और ह्यूमर किसी को रिलैक्स करके, उसको इंप्रेशन क्रिएट करके उसके ऊपर हम प्रभावित हो सकते हैं।
तो जोक और सर ह्यूमर में क्या डिफरेंस है, मैं चाहता हूँ हमारे दर्शकों को आप बता ही दीजिए सर। जब आपने ये बात रखी है तो मैं चाहता हूँ बता ही दीजिए सर आप ये जोक और ह्यूमर कैसे हम अलग अलग कर सकते हैं और कैसे ह्यूमर से हम एक अच्छा डेवलप कर सकते हैं।
See, jokes are jokes are lovely. There is nothing bad about jokes. Sandeep ji, the only thing is that technique कि आप कब यूज करेंगे। एक टेक्निक तो होता है, करेक्ट? यस और नो?
या
चाय बनाने के लिए हमें पानी चाहिए, चाय पत्ती चाहिए, दूध चाहिए, शायद चीनी अभी या चीनी बाद में, चलो चीनी को भी जोड़ देते हैं, चार चीज। अभी हम इलायची चाय नहीं बना रहे, सादा चाय बना रहे, करेक्ट? लेकिन आप कब दूध दूध डालते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, करेक्ट? या मानते हैं कि नहीं मानते हैं बात?
एग्जैक्टली
दाल बना रहे हैं लेकिन कब आप तड़का करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, है कि नहीं?
इंपॉर्टेंट है।
इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जोक्स आर गुड, नाइस, अपने दोस्तों के साथ करो, वेरी गुड। लेकिन जब आपको एक इंप्रेशन बनाना है, there is a limit of a joke comes in this word called humour. And humour means एक कॉन्वर्सेशन को कितना आप लाइट ले सकते हैं और किसी के चेहरे पे एक मुस्कुराहट डाल दें। और सबसे इजी वे ह्यूमर क्रैक करने के लिए अपने ऊपर क्रैक करें। जैसे मैंने अभी बोला, my name is Andrew Ryder and I actually am an avid bike rider, so you can call me Andrew Ryder, motorcycle rider. अब मैं ये, शायद आप जब मेरा इंट्रोडक्शन कर रहे थे और आप ये बोलेंगे शायद ये मुझे पसंद नहीं आता, लेकिन मैं जब ये अपने ऊपर जोक मार रहा हूं, करेक्ट? नहीं, ह्यूमर बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसको कहते हैं ह्यूमर।
सर एक सवाल और मेरा है, जैसे ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम आज के डेट में बहुत ट्रेंड में है, तो train the trainer program exactly क्या है और आपने ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम्स में किस किस ऑर्गेनाइजेशन में अपनी जो ट्रेनिंग दी है और लोगों को ट्रेन किया है, मैं चाहता हूँ हमारे दर्शकों को बताएं ये ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम होता क्या है एग्जैक्टली।
हाँ, Many years ago, Sandeep ji, this was not a very uh, popularized program और सबको लगा कि ट्रेनर शायद एक डिपार्टमेंट है या एचआर में कोई होगा जो ट्रेनिंग देते हैं, उसको कहते हैं ट्रेनर। Um, आप प्लीज मुझे अलाउ कीजिए पहले ये मैदान को सेट करने के लिए, और वो ये है कि मेरे अंदर एक पूरा विश्वास है, पूरा विश्वास है कि आपको आगे एक लीडर बनना है तो एक लीडर नहीं बन सकता जब तक उसके अंदर एक ट्रेनर का ताकत ना हो, क्योंकि आपको अपना टीम को भी सिखाना है, बताना है, करके दिखाना है। Now, what is the train, train the trainer program? Very simple. Train the trainer. Usually this is run in corporates. It's used in many places, even in academic places. It's called train the teacher. देखिए, नंबर वन, ट्रेनिंग और टीचिंग में एक फर्क है, और ट्रेनिंग है एक नया स्किल दिखाने के लिए। सो, जब ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम है होता है, जो भी एक ट्रेनर बनना चाहता है या जो एक ट्रेनर है लेकिन अपना स्किल को और बढ़ाना चाहता है, ये एक प्रोग्राम है जहां हम उनको पूरा बताएंगे। नंबर वन, साइकोलॉजी। साइकोलॉजी मतलब एक ट्रेनिंग करने के लिए क्या हालात होना चाहिए। जैसे हम अभी इस स्टूडियो रूम में बैठे हैं, एसी नहीं चलता तो शायद हम इतने खुशी से हम बात नहीं करते, करेक्ट?
एग्जैक्टली
तो एक ट्रेन करने के लिए एरिया भी देना बहुत इंपॉर्टेंट है, सीट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो psychology. Number two in a train the trainer program is we go ahead and teach them techniques. हमारे कुछ नए दोस्त बन जाते हैं, जैसे हमारा पावर पॉइंट्स, हमारा व्हाइट बोर्ड्स, हमारे फ्लिप चार्ट्स, ये जो सब हमारे पास, इवन ये माइक है, उस टाइम सिर्फ एक ट्रेनर है और उसको पता होना चाहिए ये कैसे चलता है, कैसे चलाना होता है। तो हम उनको टेक्निक्स, उनको हार्ड स्किल्स दिखाते हैं कि कैसे उनको दिखाते हैं। और फिर लास्टली है सबके सामने पब्लिक स्पीकिंग और कैसे बात करें, tough conversations, okay, real tough conversation से कैसे हम निकले, कैसे उस टाइम, कैसे उस टाइम अपना सीट को ना खो बैठे। एक राजा की तरह हम अपना सीट को नहीं खो सकते।
एग्जैक्टली
तो a train the trainer program is very important. हम जो करते हैं ट्रेनिंग फॉर सक्सेस, ये एक चार दिन का ट्रेनिंग प्रोग्राम है जहां हम लोग को वो स्किल्स, वो तजुर्बा दिखाते हैं। बहुत से प्रैक्टिकल एक्सरसाइजेस हो जाते हैं जहां वो ये सारी चीजें को यूज करते हैं, white boards, flip charts, train करते हैं, लोग के सामने सवाल जवाब करते हैं। हम उनको वो तैयारी दिखाते हैं कि हम ये क्यों बना रहे हैं, किसके लिए बना रहे हैं और इससे क्या होने वाला है। इसके बाद करीबन दो महीने का ऑनलाइन कोचिंग्स होते हैं ताकि वो नए स्किल्स जो उन्होंने सीखा है उनके अंदर बैठ जाए, वो प्रैक्टिस करें। और ये पूरा चीज में अब तीन महीने बाद हम आते हैं और उन कैंडिडेट से पूछते हैं आप हमारे लिए एक ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करें। हम उनसे पूछते हैं आपने क्यों चुना है, हम कैसे करने वाले हैं, और हम देखते हैं कि वो कैसे ये टेक्निक्स दिखाते हैं, फॉलो करते हैं, और वो फॉलो कर लेते हैं, और हम बता सकते हैं कि उन्होंने क्यों किया, किसके लिए किया, then they get certified.
फॉलो करते हैं। बहुत बढ़िया तरीके से आपने बताया ट्रेन द ट्रेनिंग प्रोग्राम क्या है, साइकोलॉजी है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि आप मास्टर हैं इस चीज़ में।
Thank you,
मैं आपको जानता हूँ पिछले कई सालों से, मैं आपको फॉलो भी कर रहा हूँ, देख भी रहा हूँ।
thank you
काफ़ी होटल्स में आप जा रहे हैं, काफ़ी मतलब जगह पर आप अपनी क्लासेस कंडक्ट कर रहे हैं ट्रेनिंग की।
जी।
सर दूसरा मेरा एक और सवाल यह है कि आज के डेट में हर व्यक्ति अपने आप को बोलता है कि मैं सॉफ्ट स्किल्स ट्रेनर हूँ।
हम्म।
सॉफ्ट स्किल्स एग्जैक्टली क्या है? क्या हर व्यक्ति अपने आप को सॉफ्ट स्किल ट्रेनर कह सकता है? क्या सॉफ्ट स्किल्स की इंपॉर्टेंस जो ट्रेनिंग की है वो कहीं ना कहीं कम होती नजर आ रही है, या फिर वाकई में हर व्यक्ति जो कहता है वो गलत कह रहा है? एग्जैक्टली सॉफ्ट स्किल्स आपके हिसाब से क्या है, वो मैं चाहता हूँ आप हमारी ऑडियंस को बताएं।
संदीप जी, ये वर्ड इतने बार ये यूज हो रहा है आजकल कि इसका महत्व कमजोर हो चुका है।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसका मतलब ये नहीं है कि सॉफ्ट स्किल्स कमजोर हो गया, इतना बार ये यूज हो चुका है कि इसका इंपॉर्टेंस कमजोर हो चुका है, महत्व नहीं आ रहा है। सॉफ्ट स्किल्स एक वो चीज है जैसे कर्ण का कवच। सब लोग महाभारत में जानते थे उस टाइम पे रणभूमि में कि कुंती पुत्र कर्ण आएंगे और जब कर्ण का कवच होगा उनको कोई नहीं हरा सकता। ये आप मानते हैं कि नहीं मानते?
मानते हैं, मानते
ये कवच है आपका soft skills.
हैं। हम्म,
Soft skills is that professional approach, that important approach, जो जितना भी आपका बढ़िया यूनिवर्सिटी का भी डिग्री हो, ये ना हो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। It is that important. Now the issue here is, is many body think because it is soft, soft, it is actually चल जाएगा, हम कर लेंगे। लेकिन सर कोविड के टाइम पे इतने सारे प्रॉब्लम्स इसलिए हो गए क्योंकि हमने बेसिक ही कसरत नहीं किया। कौन कहता था कि हमें बाहर जाके कसरत करना, हम घर पे भी तो कर सकते थे। ये आप मानते हैं कि नहीं मानते हैं बात?
मानते हैं।
Correct. Basic things, sleep on time, wake on time, do it, those are basic. लेकिन आप जानते हैं आपके भी बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो लेट नाइट तक नेटफ्लिक्स देख रहे थे, अगला दिन ऑफिस जाना नहीं है, आराम से घर से उठ करके एक स्क्रीन डाल करके हम एक जूम मीटिंग कर लेंगे, करेक्ट? और क्या हुआ, हेल्थ प्रॉब्लम बढ़े। आगे के लिए सॉफ्ट स्किल्स भी इंपॉर्टेंट है। Soft skills are the real hard skills, वो बहुत जरूरी है। वो इंटरव्यू को क्रैक करने के लिए, लोगों से मिलकर के एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए, आगे निगोशिएशन करने के लिए, आगे अपने आप को बढ़ाने के लिए। The soft skills are the real hard skills which take you ahead in life.
Thank you so much sir, आपने बताया कि Soft Skills वाकई हमारे लिए क्यों ज़रूरी है। एक छोटा सा सवाल मेरे दिमाग में आ रहा है बात करते हुए, ये जो AI है, आपको क्या लगता है सर, AI आने वाले समय में कहीं ना कहीं लोगों के अंदर एक डर है कि वो हमारे जॉब को खा जाएगा, आपको क्या लगता है सर AI को लेकर आप क्या सोच रहे हैं ट्रेनिंग की?
<laughs> ये क्योंकि इतनी बार ये खौफ फैल रहा है यहाँ पे कि AI, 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 और ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। मजा आया क्योंकि बहुत लोग ये पूछ रहे हैं, और thank you इस अपॉर्चुनिटी के लिए इसके बारे में भी कुछ बात करने के लिए। AI पहले चीज होता क्या है? AI मतलब आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल मतलब असली नहीं है, किसी चीज से कॉपी, आर्टिफिशियल, करेक्ट। ये आईफोन नहीं है, ये आर्टिफिशियल है, कॉपी है, असली ओरिजिन आईफोन नहीं है। किसका कॉपी, कॉपी है फिर ये? इंसानों का, राइट। हमारा रोबोट इन्फ्लुएंस आ गया है। अब AI हमेशा इवॉल्व होते जाएगा, जितना हम इंसान लोग इवॉल्व होते जाएँगे वो चलेगा। ये बस एक नया टेक्निक है, एक नया इंस्ट्रूमेंट है to make our life easier. लेकिन जितना हमारे पास ये Soft Skills हैं, ये ना हो हम आगे नहीं बढ़ पाएँगे। मैं चाहूँगा आप जो फिर से पहले पूछ रहे थे Soft Skills का, मैं इसको इसके साथ भी जोड़ दूँ, with your permission please.
जी बिल्कुल।
Artificial intelligence किसी का जॉब नहीं ले रहा है, they are only helping you to do the job better. लेकिन उसका प्रोग्रामिंग कहाँ से आ रहा है? इंसानों के दिमाग से। The biggest strength we have in life is our brains and our human skills. इंसान और इंसानियत। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कांट डू इंसानियत, वी कैन डू इंसानियत। हम कॉपी कर रहे हैं ताकि हमारा काम बेटर हो सके और जल्दी हो सके और हमारा काम हम अपना दिमाग कहीं और यूज कर, कर सके। फॉर एग्जाम्पल, मैं एग्जाम्पल लूँगा चैट जीपीटी का। Is it good और bad? Let us address, let us use this opportunity to address something bad. Is ChatGPT good or bad? I am saying ChatGPT is good. Instead of you going ahead spending time trying to think, a ChatGPT makes out your answer faster. लेकिन क्या आप सिर्फ वो चैट जीपीटी का आंसर लेके उसको कहीं यूज कर लेंगे? नहीं। अब आप अपना दिमाग यूज करेंगे कि मैं सही तरीके से क्या ये सही है कि नहीं, और आप फिर से इसको चेंज करेंगे। It's only that to help you. अब जितना टाइम चैट जीपीटी ने आपका टाइम सेव किया, अब ये टाइम है आपका कुछ और काम करने के लिए। Let us humans do something more. It is only that to save time. अब यदि आप हर चीज चैट जीपीटी से कर रहे हैं और आप अपना दिमाग यूज नहीं कर रहे, आई थिंक अभी तक आपको आंसर मिल गया। आप तो वैसे ही दिमाग यूज नहीं कर रहे, तो आप इल्जाम चैट जीपीटी पे क्यों डाल रहे हैं?
Exactly.
See, it comes to the very old question which has been asked for a very, very long time. Do you train people and let them leave, or do you train people and make them stay? क्या मैं लोग को ट्रेन करूँ और मुझे छोड़ के चले जाएँगे, या उनको ना ट्रेन करूँ मेरे साथ ही है? सवाल यही है। मैं अपना घर को ठीक ना करूँ, सीलेंट आ रहा है तो मेरा ही घर बर्बाद हो जाएगा, है कि नहीं?
एग्जैक्टली.
अपना लोग को मैं ट्रेन करूँगा, मेरे लोग जब ट्रेन हो जाएँगे तो सबको पता चलेगा Andrew Ryder training for success ने उनको अच्छी तरह से ट्रेन किया। किसका नाम आगे चलेगा? हमारा या आपका, जिसने भी ट्रेन किया है। Go ahead, train your people and let it go. Artificial intelligence is not taking any jobs, but if you don't have soft skills, you won't be able to crack that interview. That smile, वो तजुर्बा, वो style, that's all soft skills.
Sir ने बताया कि आपका सबसे पहले इंपॉर्टेंट है Soft Skills का होना। If you have got a soft skill that can really be helpful for you and you do not really need to be afraid of this AI की जॉब ले जाएगा, ये हो जाएगा। AI आपकी हेल्प कर रहा है to make your work easier, but it is very important you to use your brain first. तो अपने ब्रेन का भी इस्तेमाल करें। सर मेरा एक लास्ट सवाल है आपसे, व्हाट इज ब्रांड यू? ये क्या है brand you? What does it mean sir? Brand you को लेकर आप क्या समझ रहे हैं, क्या आप ऑडियंस को समझाना चाहते हैं? ब्रांड या ब्रांड वैल्यू बोल दूँ या ब्रांड यू बोल दूँ?
आई थिंक ये सवाल आपने अभी सोचा, क्योंकि ये आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और हम क्या कर रहे हैं दिमाग यूज करने के लिए आपने सोचा, करेक्ट?
हाँ बिल्कुल सर। <laughs> बिल्कुल सर।
मुझे लगा कि ये सवाल कहीं इधर से आया।
हाँ।
नाइस। Um, तो क्या मैं भी अपना दिमाग यूज करके एक सेकंड सोचूं कि ये चीज क्या है?
<laughs>
चलिए, uh, देखिए, मेरा बहुत सिंपल uh, दिमाग यूज करने वाला लॉजिक सिचुएशन है। ब्रांड यू, संजय जी, मेरा वेरी वेरी क्लियर अंडरस्टैंडिंग है, हम सब एक ब्रांड है, हम सब एक ब्रांड है।
हम्म।
ये एसी एक ब्रांड है, हमारा कंट्री एक ब्रांड है, आप एक ब्रांड है, मैं एक ब्रांड हूँ, जिस कंपनी के लिए हम काम कर रहे हैं ब्रांड है। और क्या है ये brand? Once again, and I think it's a lovely question. Brand you is आप अपने सारे चीजें जो आपके अंदर है, देखो आपको यही शरीर मिल रहा है, ये शरीर मेरा है, वो शरीर आपका है, जिस तरीके से आप अपना शरीर को यूज कर रहे हैं, दैट इज ब्रांड यू। हम सब जिम जा सकते हैं, हम सब के पास आँखें हैं to sit and work on on a laptop और कंप्यूटर और to take DSLR lovely photographs, लेकिन हम क्या ये स्किल यूज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? ब्रांड यू का मतलब होगा मेरे अनुसार ये अपना ब्रांड कोई एंड्रू राइडर के पास क्यों आएगा, कोई मेरी बातें क्यों सुनेगा? आपके पास इतना टाइम नहीं है, आपकी अपनी जिंदगी है। लेकिन जब लोग कोई आएगा मेरी बात सुनने के लिए या आपकी बात सुनने के लिए, मतलब आपने कहीं ना कहीं एक पकड़ कर ली, उनको खींच लिया आपकी तरफ और उन्होंने मान लिया इनके पास कुछ है, ये ये है कि नहीं?
मैंने तो आपका अभी इंस्टाग्राम का भी अकाउंट देखा, इतने सारे फॉलोअर्स आए, मतलब कहीं ना कहीं कुछ ब्रांड बना है, यस और नो? ब्रांड मतलब इस चीज से मेरे को क्या मिलेगा। आप एडिडास क्यों खरीदते हैं या प्यूमा या एक नाइकी या एक रीबॉक? क्योंकि आपको लग रहा है इस ब्रांड से आपका ब्रांड और स्टाइल, टशन या आगे चलेगा, यस और नो?
यस।
जब आप पहनोगे बोले क्या वाह क्या जूते हैं, मतलब उन्होंने क्या जूता खरीदा, मतलब क्या चॉइस है, मतलब पैसे भी होंगे, मतलब उनको अपने ऊपर आइडिया है अपने आप को आगे सुधारने के लिए। ये सब ब्रांड है और लोग ब्रांड पे ही जाते हैं। जब आप ठीक से बात नहीं करते,
जैसे जैसे DSL English हमारा एक ब्रांड हो गया इंग्लिश के लिए भी।
बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली। और आप डीएसएल, आपने बोला इंग्लिश, अब आप अपना ब्रांड के साथ वो जोड़ रहे हैं इंग्लिश, बता रहे हैं कि देखो मैं इसको आगे बढ़ा रहा हूं, करेक्ट, यस और नो? यही चल रहा है। और इस ब्रांड में फिर से वही जो आपने पहले मेरे से पूछा, मैं अभी आपसे बोलूं, बुरा ना मानिए, मैं ऐसी आपसे एक एग्जांपल ले रहा हूं, तू समझ रहा है और मैं अभी बोलूं आप समझ रहे हो, मेरा टोन बिल्कुल सेम था, लेकिन एक तू में कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं मैंने आपको बोला नहीं होता अभी कि मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं आपसे, कहीं ना कहीं एक खटास होती कि क्या कह रहे हैं सबके सामने मेरे को तू बोल रहे हैं।
हम्म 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 हम्म, बिल्कुल।
यस, मैंने चिल्लाया नहीं, मैंने कुछ नहीं बोला, लेकिन एक तू में कहीं ना कहीं एक रिस्पेक्ट गिर जाता और कहीं ना कहीं एक आप गिर जाता। सोचिए अभी एक सेकंड, आप एक सीईओ हो और मैं एक ऑपरेशंस हेड हूं और आ, कोई यहाँ पे आके हमें चाय सर्व कर रहा है इन दीज लवली कप्स, और मैं अचानक से बोलूं thank you, thank you Ramu. आप मेरे फ्यूचर बॉस होते हुए आप क्या नोटिस करेंगे? उसने तुरंत नोटिस कर लिया, उनका नेम बैज पे लिखा हुआ है रामू, मतलब मेरा नोटिसिंग पावर बढ़िया है। मैंने अपना सर्वर को भी रिस्पेक्ट किया, thank you ji, thank you. दो मिनट में आपको समझ में आ गया या दो सेकंड में कि शायद ये एक अच्छा कैंडिडेट है, इनका बात करने का तहजीब का situation।
Thank you so much sir, आपने हमें इतना टाइम दिया और आज कॉर्पोरेट ट्रेनिंग की बात हुई, आज एआई की बात हुई, आज सॉफ्ट स्किल्स की बात हुई, ट्रेनर ट्रेनर की बात हुई। आपने आज इतनी ट्रेनिंग को लेकर इतना डिटेल्ड में आज हमने हमारे ऑडियंस को बताया, ब्रांड के ऊपर बताया है। वाकई में शायद इस तरह की चीज़ें मैंने कभी इंटरनेट पे भी नहीं देखी कि सारी चीज़ें एक वीडियो में सभी ट्रेनिंग की बातें हुई हैं, सब तरीके से डिटेल्ड में लोगों को इंटरव्यू से भी लेकर टेक्निकल स्किल्स, सॉफ्ट स्किल्स सब पर आज हमने डिस्कशन किया है। और होप कि आपको सब कुछ पता चल चुका होगा। लाइफ में बढ़ने के लिए सॉफ्ट स्किल्स का भी होना बहुत इंपॉर्टेंट है। सॉफ्ट स्किल्स जैसे मैंने आपको बताया, Andrew sir soft skills trainer भी हैं, कॉर्पोरेट ट्रेनर, प्रिंसिपल कंसल्टेंट, काफ़ी कुछ करा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें सर करा रहे हैं। और आपने देखा कि डीएसएल एक ब्रांड हमारे साथ भी है, हम DSL English में लोगों को कम्युनिकेशन करा रहे हैं, साथ में सॉफ्ट स्किल्स सर और हम। तो यहाँ पर आप लोग कोई भी अगर आपकी क्वेरी है सॉफ्ट स्किल्स को लेकर भी, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर अपना कमेंट ड्रॉप करके पता कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, और हम आपके साथ हमेशा इस तरह से आप लोगों को अच्छी अच्छी सर्विसेज देते रहेंगे। Thank you so much for this wonderful podcast with us. Sir thank you. आप भी मैं चाहूँगा अपने, चलिए।
Thank you ji, thank you everyone.